हेलो दोस्तों स्वागत आपका एक नई वीडियो में आज की वीडियो में हम जो अपनी इंट्रीज की हुई है उनको देखना सीखेंगे शुरू करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले हमें जाना होता है गैटेवे ओफ टैली में जो कि हम यहां पर हैं इसके बाद फिर आपको को जाना है डिस्पले में तो यहां पर आपको नीची दक रहा होगा डिस्पले जा है तो आप डी दवा कर भी पर जासकते हैं यला फिर नेविगेशन की से आप इस प्रिप कर से यहां ने किया डिस्पले इसके बाद हम जाएंगे डेवुक में तो यहां पर आप इसके बाद हम थोड़ा सा इको देख लेते हैं तो यह जो आप इंट्री दिख रही है यह जो है हमारी लास्ट डेट की पूरी इंट्री है और यह कुछ-कुछ हमारे जनराल इंट्री की तरह होता है जन्रल इंट्री में चिस में हम फुरी डेई की हमारे the case आप कुछ-कूण से इंट्री कहाँप हुई यह तो यहां पर होती है अप यह देख और Ini कीली सकते है प्र इसके वार होता पार्टिकॉल्र पार्टिकॉलर मतलब किन क्स हमने रहे ट तो बाइचर टाइब में यह होता है कि किस तरह तरय गतSee कि कंघर सदीक्सिं किया था पेइमेंट किया थाjob." करेंगे इसका आगे कोई और का इंटरी करेंगे यहां पर पे ट्रांजेक्शन कों डीटेल में डेखना चाहते हैं यहां पर करेंगे चलब यहां पर सिंगल मntब की कंट्रोल के साथ काम करेंगे और यहांd पर सींगल ेंगे तो मतकब यह अल्ट के साथ काम करेंगे तो यदि हम इनकी डीटेल्स भी देखने हैं तो अल्ट के साथ हम F1 दबाएंगे तो यहाँ पर आपको देख रहा होगा कि जो है हमने किस किस तरह का अब आपको आपको सारे दिख रहे होंगे यहाँ और भी इंटरीज से आप नीचे जाकर देख सकते हैं तो यहाँ पर आपको सारी डीटेल्स दिख जाएंगे समराइज रूप में फिर इसके वाद आप अल्ट के साथ फिर से F1 दबाएंगे तो जैसी पहले चीप ऐसी कि वै आप only F2 ही प्रैस करना है तो जैसे आप F2 प्रैस करेंगे तो यह ड गूची का आपको ट्रांजेक्शन देखना है तो जैसे कि मैं डाल जाता हूं सिर्फ मज मचे 1 अपरेल का देखना और एंटर करतूंदा तो यहाँ पर आप देखना है ये एक अपरेल के ओन्ली ऐक अप तो यहां पे मैं यहां पर दीखिए सिंगल लाइन खीची हुई है मतलब मुझे अल्ट के साथ एफ़ डवाना है तो मनलब कब से और कब तक, तो हमें 1-2 अपरेल तक का देखना, तो यहां पर, आप देख रहे होंगे, एक से लेकर 2 अपरेल तक की पूरे ट्रांजेक्शन्स दिखाई दे रहा है, तो इस तरीके से हम पिरियट को करके हम चाये तो कितने ही दिन का टारंजीक्शन दuffा सकते हैं मैंने जो रिंटीक्स की है वह सिर्फ दो ही डीट में की एम एक till दो टारीक को लिए में इसलिए मैंने सिर्फ दो दिन आ पडिल लिया है तो यहां पर मैं F4 Direct प्रेस कर जाएंगे और किस को पैमेंट किया वो भी आपको दिख जाएगा तो इस तरीके से हम किसी पर्टिकलर एक बाउचर को देख सकते हैं यदि आपको बापिस सारे बाउचर करना है तो F4 पर जाएगे और All Items पर क्लिक कर देख जाएंगे इसके लाब और कोई से बाउचर की देखना है आप Point Tax ऑनरा के इंट्री भी देख सकते हैं जिसम इनकी की जो है इस हम किसी पर्टिकलर बाउचर के इंडिरी को देख सकते हैं फिर इसके बाद यहाँ पर कुछ और आप्सण्स दी होते हैं ह但是 ओते हैं जिनकी हमें ज्चैनल की बगेरा पता होना चाहिए। shortcut की पता होनी चाहिए तो शुरू करते हैं यहां से quit मतलब हमें यहां से बाहर जाना है तो यहां पर double line खीची हुए है इसका मतलब हमें control के साथ दवाना है तो यह देखिए control के साथ में अब जिस entry को आप अल्टर करना चाहते है चेंज करना चाहते हैं उस पर आप click enter कर दीजी तो जैसे कि माल लीजिए यह मैं अमित अकाउंट का receipt जो है change करना चाहते हैं इंटर पर click किया इसके पाद डेट चेंज करना चाहें तो यहां से change कर सकते हैं कि हाथ से मैं narration हटा दे रहा हूं और इसके बाद accept कर दिया तो यह जो है entry alter हो चुकी है change हो चुका है इसको देखने के लिए आप बापिस center कर सकते हैं तो यह देखिए narration मैंने हटा दिया था तो वह हट चुका है इसके बाद बापिस हम control के साथ क्यों दबाएंगे तो क्यों कुट हो जाएगा फिर इसके बाद होता है डिलीट तो किसी entry को आप delete करना चाहते हैं तो delete कर सकते हैं जैसे कि माल लीजिए यह मैंने cancel कि है इस entry को मैं delete करना चाहता हूं तो यहां पर आप देख रहे हैं single line का मतलब हमें alt के साथ depress करना है तो मैंने alt के साथ depress किया यह dialogue box open होगा जिसमें लेखा होगा yes or no यदि आप delete करना चाहते हैं तो enter press कर दीजिए नहीं करना चाहते हैं तो escape की press कर सकते हैं मैं इसको delete करना है तो मैं yes कर दो का तो यह देखिए cancelled वाली इसके लाबा और कोई सी इंट्री चेंज करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं आपको सिर्फ अल्टर के साथ depress करना है उसको select करके तो यहां पर आदि आप yes कर देंगे तो वह ही इंट्री डिलीट हो चुकी है इसके वाद होता है अड्र बाउचर मतलब जैसे कि माल लीजी हमने जो इंट्री की थी कोई हम एक तारी के इंट्री कोई सी भूल गाए है तो हमें क्या करना है यहां पर वह इंट्री करने यहां पर उस इंट्री को करने के लिए एर वाउचर पर क्लिक करेंगी या फिर सिंगल नाइन है तो ल्ट के साथ एपरेश करेंगे तो यहां पर जो ए वो बाउचर खुल जाएगा और जिस तरह के आपको एंट्री करनी पेमेंट करना है Contra है क्या है जो भी है आपकी वह आप यहां पर सेलेक्ट कर लीजिए जैसे कि माल लीजिए हमने अमित को पैमेंट की एक हजार रुपे का और कैसी की कैश में और यहां पर आप नरिशन डाल दीजिए कैश पेड तू अमित और यहां पर आप देखेंगे यह जो है इंट्री हो चुकी आपकी एक तारीक में पैमेंट की एंट्री हो चुकी है तो इस तरीके से जो हैं कोई भी बाउचर एड कर सक करतें तो आप इसी एंट्री को डबल से करेंगी तो उसके लिए आप जो है अल्ट के सांट कर्देख कर जए तो यहां पर में अल्ट के सांट कर दे को distant प्रेस की यह ऑद एक फो नहीं change कर सकते हैं तो मैं दो तारिक में इसके इंट्री कर रहा हूं इसके बाद सब कुछ सेम रहेगा एंटर एंटर प्रेस करते जाए और यहां पर आप देखेंगे अमित की इंट्री यह हो चुती है एक हज़र रुपे की जो हमने दो तारिक को उसको रिटन दिये थे और यह हमारी पहले वाली इंट्री जो हमने एड़ वाउचर करके डाली थी इसके बाद होता है रिमूब लाइन रिमूब लाइन में चाहता है जैसे कि आप किसी इंट्री को हाइड करना चाहते है जैसे कि म उस entry को यदि आप बापिस लाना चाहते हैं तो आप alt के सांथ यू दबादीजी तो alt के सांथ जैसे आप यू दबाएंगे तो वो entry बापिस आजाएगी फिर इसके बाद होता है select select मतलब क्या होता है जैसे कि आपको यह entry select करनी है और यहाँ पर देखिए इसके नीचे कुछ भी नहीं है यानि कि हमें सिर्फ space दबाना है तो वो entry select हो जाएगी जैसे कि मैंने space दबाया तो वो select होगी इसके लावब आप कोई और entry select करना चाहते हैं फिर space press कर दीगे फिर आप जैसे हमें एक एक करके इनको unhide करना है तो आप unhideकरना चाहते हैं तो आप UAल्ट के सांथ यह दबा के कर सकते हैं अल्ट के साथ यू दवाएंगे तो एक एक करके इंट्रीज जो है वो दिखने लगेंगे और यदि आप सभी को एक साथ देखना चाहते हैं सब को अन है एक साथ करना चाहते हैं तो चितनी भी आपके इंट्री हाइड थी वो सारी अन हाइड हो चुकी है और इसके बाद सभी लुदी इंट्रीज को एक साथ स्पेस दवाएंगे तो यहां पर आपको इसपेस देख रहा है तो यह देखे सारी जो इंट्रीज एक बार में स्ट्रीज पोचेगे और सबको ऐड करना है तो आरड़ा दबा दीजिए सब हाइड हो जाएंगी यदि आपको एकड करके दिखा कर दीजिए इस पर इंट्रीफ ऐपके वाली आपको दिख जाएंगी बैस प्रदियो के साथ कर मैं इस तरह से काम करते हैं और dhpc में उपसिन चाहर तो आफ़ यहां तब आगात好吧 फो थे अनुदय करना है तो तो क्या नेulित आप कर दो कर दो